झारखंड के पूर्व सीएम चंपाई सोरेन 30 अगस्त को बीजेपी का दामन थाम लेंगे। इस सूचना के सामने आने के बाद से झारखंड की राजनीति में चर्चाओं का दौर जारी है. चंपाई सोरेन बीजेपी के साथ जाते हैं तो झारखंड की राजनीति कैसे और किस हद तक प्रभावित होगी? आगामी विधानसभा चुनाव में बीजेपी को इससे कितना लाभ मिलेगा? चंपाई सोरेन ने जेएमएम छोड़ने की सूचना गुरुजी को पत्र लिखकर दी है और उस पत्र से यह साफ जाहिर है कि चंपाई सोरेन की नाराजगी क्यों है. ऐसे में तमाम तरह के सवाल हैं जो इस वक्त राजनीतिक गलियारों में घूम रहे हैं. चंपाई सोरेन एक संताल और बेदाग आदिवासी नेता हैं, जिन्हें झारखंड का टाइगर भी कहा जाता है. वे सरायकेला विधानसभा क्षेत्र से 6 बार विधायक रहे हैं और कोल्हान क्षेत्र में उनका अच्छा खासा प्रभाव है. झामुमो छोड़ते वक्त भी चंपाई सोरेन ने गुरुजी शिबू सोरेन के प्रति अपना सम्मान दिखा दिया है. चंपाई ने स्पष्ट तौर पर यह कहा कि वे आदिवासियों के अस्तित्व की रक्षा और बांग्लादेशी घुसपैठ की समस्या प्रदेश से मिटाने के लिए बीजेपी के साथ जा रहे हैं. इस तमाम मुद्दे पर Prabhat Khabar के कार्यकारी संपादक और झारखंड की राजनीति पर करीब से नजर रखने वाले वरिष्ठ पत्रकार अनुज सिन्हा कहते हैं, चंपाई सोरेन के बीजेपी ज्वाइन करने से झामुमो को नुकसान होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है. जेएमएम ने एक तरह से बीजेपी को अवसर दिया है कि वह खुद को कोल्हान में मजबूत करे. Geeta Koda पहले से ही इस क्षेत्र की बड़ी नेता थी, अब चंपाई भी उनके साथ होंगे और वे दोनों मिलकर बीजेपी को मजबूत करने के लिए कार्य करेंगे. चंपाई सोरेन जेएमएम के कोल्हान क्षेत्र के सबसे बड़े नेता थे, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यह भी एक सच्चाई है कि जेएमएम के पास और भी नेता हैं. चंपाई सोरेन के सामने सबसे बड़ी चुनौती यह है कि वे अपने साथ जेएमएम का कितना वोट बैंक लेकर बीजेपी जाते हैं. जेएमएम एक ऐसी पार्टी है जहां से अगर कोई नेता जाता है तो सिर्फ नेता जाता है, उसके साथ अन्य लोग नहीं जाते. जेएमएम के वोटर के लिए उनकी पार्टी और उसका झंडा काफ़ी मायने रखता है. वहीं बीजेपी यह कोशिश करेगी कि चंपाई सोरेन का इस्तेमाल जेएमएम के खिलाफ किया जाए, क्योंकि चंपाई सोरेन को सहानुभूति तो मिली है, लेकिन वो जेएमएम के पारंपरिक वोट बैंक में कितना सेंध लगा पाएंगे, आने वाले दिनों में स्थिति स्पष्ट हो जाएगी. चंपाई सोरेन के जो करीबी हैं वो वोटर्स तो उनके साथ जाएंगे, लेकिन जो जेएमएम के कोर वोटर्स है वह कितना उनके साथ जा पाएंगे, ये आने वाले विधानसभा चुनाव में साफ हो जाएगा। क्योंकि बीजेपी पहले से ही कोल्हान में पैठ जमाने की कोशिश कर रही है और यही वजह है कि कोल्हान में कांग्रेस से एकमात्र सांसद Geeta Koda को उन्होंने बीजेपी का दामन थमाया.
Geeta Koda के बाद कोल्हान में अपनी पैठ मजबूत करने के लिए बीजेपी चंपाई सोरेन का इस्तेमाल कर रही है. देखने वाली बात रहेगी कि ये दो चेहरे किस तरह से बीजेपी की पैठ कोल्हान क्षेत्र में मजबूत करते हैं और कितने कोर वोटर्स को अपने साथ ले आ पाते हैं.
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।